बिहार के नए राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर से जब पूछा गया कि बिहार में तो नीतीश कुमार की सरकार है, तब उन्होंने तपाक से कहा कि सरकार किसकी है इससे उन्हें बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता है। पत्रकार ये पूछना चाहते थे कि क्या अगर विपक्ष की सरकार है तो आपको काम करने में कोई दिक्कत होगी, और अरलेकर साहब बिना कोई देरी के सीधा कह देते हैं कि सरकार किसकी है इससे मतलब नहीं है, हम यहां काम करने आए हैं और काम करते रहेंगे। बहरहाल कल जब सबकी नींद खुली तो कई सारे राज्यों के कई गवर्नर बदल चुके थे और उनमें से बिहार भी था। बिहार में फागू चौहान की विदाई होती है, अरलेकर साहब नए राज्यपाल बनकर आते हैं और उसके बाद जब आप अरलेकर साहब का इतिहास पढ़ेंगे तब आपको मालूम पड़ जाएगा कि अरलेकर साहब कोई ऐसे आम नेता नहीं है। जब वो 35 साल के थे और उन्नीस सौ नवासी में वो भाजपा ज्वाइन करते हैं एक आम कार्यकर्ता के जैसे, और उसके बाद वो विधायक भी रहते हैं, वो मंत्री भी रहते हैं, वो गोवा के विधानसभा के अध्यक्ष भी रहते हैं और उसके बाद जब उनको हिमाचल प्रदेश का गवर्नर बना दिया गया था तब ऐसा लग रहा था कि अरलेकर साहब में कुछ तो ऐसा खास है। कल कई राज्यों के गवर्नर बदल गए, बिहार के गवर्नर भी बदल गए। लालजी टंडन के बाद बनते हैं फागू चौहान और फागू चौहान के बाद बनते हैं अरलेकर साहब। अब अरलेकर साहब की आखिर कहानी क्या है? अरलेकर साहब हिमाचल प्रदेश से बिहार क्यों भेज दिए गए? भाजपा उन पर इतना क्यों विश्वास करती है कि एक ऐसे राज्य जहां पर गवर्नर का सख्त होना जरूरी है, नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की जोड़ी को काबू में रखना जरूरी है, तब वहां अरलेकर साहब की याद आखिर भाजपा को क्यों आ गई? और अरलेकर साहब गोवा से आते हैं, गोवा में उन्होंने कैसी राजनीति की, क्या-क्या किया, उनको क्या पसंद है, क्या नापसंद है, हम सब कुछ इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो दावा करती है कि आपको आधे किराए में पूरा बिहार घुमा देगी। आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको कुछ नहीं करना है, प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है, ऐप में राइड को शेड्यूल करना है और आप आधे किराए में पूरा बिहार घूम लेंगे। बहरहाल लौटते हैं अब विश्वनाथ अरलेकर साहब के पास। अरलेकर साहब बनाए जाते हैं बिहार के राज्यपाल और उसके बाद ये चर्चा शुरू होती है कि अरले, अरलेकर साहब के काम करने का तरीका क्या है। तरीका यह है कि जब पत्रकार उनसे पूछता है कि बिहार में आपकी सरकार नहीं है, नीतीश जी और तेजस्वी जी की सरकार है, तब तपाक से अरलेकर साहब कहते हैं कि इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कि सरकार किसकी है, काम जो करना है वो करना है। अब अरलेकर साहब के बारे में जान लीजिए। अरलेकर साहब का जन्म गोवा में हुआ था उन्नीस सौ चौवन में। उसके बाद उन्नीस सौ में वो भाजपा के सदस्य बनते हैं, मतलब एक आम कार्यकर्ता की तरह वो भाजपा ज्वाइन करते हैं और उसके बाद वो भाजपा को संभालने लगते हैं। एक वक्त दक्षिण गोवा के महासचिव बना दिए गए थे अरलेकर साहब और इससे आप उनकी काबिलियत का अंदाजा लगा सकते हैं। उसके बाद वो बास्को से विधायक बनते हैं। विधायक के बाद उनको वन एवं पर्यावरण मंत्री बनाया जाता है। उसके बाद उन्हें विधानसभा का अध्यक्ष बनाया जाता है और उसके बाद 2021 में उन्हें हिमाचल प्रदेश का राज्यपाल बना दिया गया था। हिमाचल प्रदेश में राज्यपाल की भूमिका को निभा निभाने के बाद अब वो बिहार में राज्यपाल की भूमिका में है और अब वो बिहार के राज्यपाल की बन गए हैं। बहरहाल अगर उनके पसंद नापसंद की बात करें, अरलेकर साहब फ्री टाइम में सिर्फ और सिर्फ किताबें पढ़ना पसंद करते हैं। उसके बाद कभी कभार समय मिल गया तो वो संगीत सुनते हैं। हिंदी गाने और मराठी गाने उनको बहुत पसंद है और अरलेकर साहब ने ही गोवा को पेपरलेस बनाया था। जब वो विधानसभा के अध्यक्ष थे तब भारत का पहला राज्य गोवा बना था जहां की कार्रवाई जो होती थी वो पेपरलेस होती थी, मतलब बिना पेपर के होती थी और इसका पूरा श्रेय अरलेकर साहब को ही दिया जाता है। बहरहाल नरेंद्र मोदी की सरकार ने राज्यपाल बनाकर अरलेकर साहब को बिहार में क्यों भेजा है ये धीरे धीरे साफ होगा, लेकिन अरलेकर साहब के काम करने का तरीका एकदम निराला है। वो किसी की दबाव में नहीं आते हैं, वो अपने हिसाब से काम करते हैं। और जब पत्रकार उनसे पूछे कि सरकार आपकी नहीं है, तब अरलेकर साहब ने झट से कह दिया था इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि सरकार किसकी है। और इससे आप ये समझ सकते हैं कि उनके मोडस ऑपरेंडी क्या है, वो कैसे काम करते हैं। उन्हें फर्क नहीं पड़ता कि मुख्यमंत्री कौन है, कौन सी पार्टी सरकार में है, वो अपने हिसाब से काम करते हैं। और अब अरलेकर साहब के लिए के सर पर बहुत जिम्मेदारी है। अगर बिहार की बात करें तो सबसे बड़ा है सेशन का लेट होना। फागू चौहान जी पर कई बार इस बात का आरोप लगा कि वही सब कॉलेज के वीसी हैं और उनके चलते ही ये सब हो रहा है। और अब नए राज्यपाल के आने के बाद छात्रों में भी इस बात का अंदेशा है कि क्या नए राज्यपाल साहब उनकी फरियाद सुनेंगे, क्या राज्यपाल साहब सब व्यवस्था ठीक करेंगे, और अगर वो ठीक कर देते हैं तो उनका नाम इतिहास में दर्ज हो जाएगा। बहरहाल आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।